दोस्तों, कुंडली में ग्रहों के अशुभ प्रभावों को कम करने और शुभ प्रभावों को बढ़ाने के लिए ज्योतिष शास्त्र में रत्न धारण करने की सलाह दी जाती है। ऐसे ही किसी भी ग्रह के कमजोर होने पर व्यक्ति को उसी ग्रह से संबंधित दोष लगता है। जैसे मंगल कमजोर होने पर व्यक्ति की कुंडली में मांगलिक दोष उत्पन्न हो जाता है। किसी भी व्यक्ति की कुंडली में मांगलिक दोष विवाह में दिक्कत पैदा करता है। ऐसे में कुंडली में मांगलिक दोष को कम करने के लिए moonga ratan धारण करने की सलाह दी जाती है। moonga ratan काफी प्रभावशाली होता है। किसी भी जातक की कुंडली में मंगल के प्रभाव को सकारात्मक करने के लिए moonga ratan धारण करना अहम माना गया है। रतन शास्त्र के अनुसार moonga ratan मानसिक शारीरिक समस्याएं और अन्य बाधाओं को दूर करने में सहायक है। तो चलिए जानते हैं moonga ratan के फायदे के बारे में। सबसे पहले इसके महत्व के बारे में जानेंगे। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी भी व्यक्ति की कुंडली में मांगलिक दोष होने पर कितने रत्ती का moonga धारण करना चाहिए, ज्योतिषी से सलाह के बाद ही ये सब करना चाहिए। मान्यता है कि moonga धारण करने से व्यक्ति का मंगल दोष शांत हो जाता है और मांगलिक कार्यों की संभावनाएं बनने लगती है। इससे सकुशल विवाह पूरा होता है। मांगलिक कार्यों में नहीं अप, बल्कि अपयश, आपदाओं और दुर्घटनाओं आदि से भी इससे मुक्ति मिलती है। अब इसको धारण करने की विधि क्या है? दोस्तों, किसी भी जातक की कुंडली में मांगलिक दोष होने पर व्यक्ति को moonga धारण करना चाहिए, जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ। moonga तांबे या फिर सोने की अंगूठी में धारण किया जाता है। इसे धारण करने से पहले इसकी धारण करने की विधि के बारे में जान लेना बहुत जरूरी है। moonga धारण करने से पहले moonga लाकर सोमवार की रात दूध और गंगा जल में मिलाकर इसके मिश्रण में इसे डाल दें। मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा के बाद इसे साफ करके तर्जनी या फिर अनामिका उंगली में पहन लेना चाहिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।